शादी का सीजन है, शॉपिंग भी करनी है और कोरोना का भी डर है। ऐसे में आपको घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। बिग ब्लिस है आपके साथ। अभी डाउनलोड करें बिग ब्लिस ऐप और सिर्फ 10 मिनट में पाए अपना सारा सामान। बिग ब्लिस, खुशियों की अपनी दुकान।
नमस्कार। जानेंगे इस कारोबारी सप्ताह में नॉन agri कमोडिटीज़ यानी प्रेशियस मेटल्स, base metals और एनर्जी कॉम्प्लेक्स में क्या रुझान देखने मिलेगा। तो ये जो सप्ताह रहा है सारे ही नॉन agri कमोडिटीज़ में काफ़ी उठापटक भरा रहा है, जहां पर हमने gold, silver, natural gas, crude oil और base metals में भी खास करके एल्यूमिनियम में और निकल में और इवन कॉपर में भी काफ़ी शानदार तेज़ी देखने मिली। लेकिन हफ्ते का अंत आते आते हमने देखा कि जो भी तेज़ी दिखाई दी थी वो कहीं ना कहीं नेगेट होते हुए दिखी, यानी जितनी तेज़ी आई थी वो पूरी ख़त्म होते हुए दिखी और जो पिछला हफ्ता जहां क्लोज़ दिया था लगभग वहीं पर आके बाज़ार ने क्लोज़ दिया है। तो शुरुआत gold और सिल्वर से करते हैं। हमने देखा कि रशिया और रूस के बीच जो संकट है, जो लड़ाई छिड़ी हुई है, उसके चलते एक सेफ हेवन डिमांड जो होती है वो हमने gold में आते हुए देखी और कहीं ना कहीं वो अपनी चरम सीमा पर पहुंची थी, क्योंकि इसके पहले भी हमने gold और सिल्वर में तेज़ी आते हुए देखी थी, लेकिन एक स्लो और स्टेडी जिसे हम कहते हैं बिल्डअप था। इस सप्ताह हमने देखा कि काफ़ी बड़ी एक रैली एक ही दिन में, जब लड़ाई का जो एक न्यूज़ आया था उसके बाद हमने काफ़ी हद तक एक बड़ी सी स्पाइक आते हुए देखी, जहां पर स्पॉट gold लगभग $1910 से $1975 तक रैली हुआ और वहीं पर डोमेस्टिक मार्केट में हमने देखा कि 52,800 के करीब के स्तर भी MCX पर देखने मिले, जो लगभग एक साल का हाई था। तो अगर हम देखें तो पिछले 2 महीनों में 47,500 से लगभग 52,800 के स्तर देखने मिले हैं और काफ़ी एक बढ़िया तेज़ी यानी लगभग 5 से 6% की तेज़ी हमने 2 महीनों में ही आते हुए देखी है gold में। तो इस साल की शुरुआत काफ़ी शानदार तरीके से हुई है। वहीं पर चांदी भी हमने देखा, जिस तरह हम पहले डिस्कस करते थे कि 60,000 का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट बेस है और जब तक ये होल्ड कर रहा है तब तक तेज़ी जारी रहेगी। तो उसी प्रकार हमने देखा कि जो मई वायदा था वहाँ पर लगभग 69,000 के हाइज़ हमने चांदी में भी देखे और नियर मंथ जो एक्सपायरी में गया MCX पर वहाँ पर हमने करीबन 68,000 के हाइज़ देखे। वहीं स्पॉट सिल्वर में $25 के करीब की एक हाइज़ देखने मिले, $24.80 के हाइज़ थे और उसके बाद जो क्लोजिंग थी वो स्पॉट gold की करीबन $1,890 स्पॉट में gold के लिए और चांदी के लिए करीबन $24 की क्लोजिंग देखने मिली। तो इसका जो तेज़ी का कारण तो हमने डिस्कस किया, लेकिन जो गिरावट थी वो क्यों देखने मिली? क्योंकि कहीं ना कहीं डॉलर जो है वो अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में काफ़ी तेज़ी से हमने बढ़ते हुए देखा, तो उसका एक असर हमें दिखाई दिया ऊपरी स्तरों पे gold में मुनाफा वसूली के तौर पे। आगे क्या रुझान रह सकता है इसकी चर्चा करते हैं। तो चूँकि हमने काफ़ी बड़ी एक गिरावट देखी है तो कुछ सेशंस यानी एक या दो सेशन और तक इसका एक असर देखने मिलेगा, जहां हो सकता है कि gold के price दोबारा 50,000 के नीचे भी फिसल जाएं या चांदी जो है मई वायदा जो है वो करीबन 64,000 तक दोबारा देखने मिले। लेकिन निचले स्तरों से ऐसा मेरा मानना है कि दोबारा जो बाइंग है वो लौटेगी। यहाँ पर रिस्क रिवॉर्ड सेलिंग के लिए भी फेवरेबल नहीं है, क्योंकि लगभग 3,000 रुपये की एक गिरावट ऊपरी स्तरों से हमने ऑलरेडी दो सेशंस में आते हुए देखी है। वहीं पर चांदी में भी लगभग 2,500 से 3,000 रुपये की करेक्शन हमने टॉप से आते हुए देखी है। तो यहाँ पर भी बिकवाली फ़िलहाल करना फ़ायदे का सौदा नहीं होगा, ऐसा मेरा मानना है। इसका मतलब ये है कि निचले स्तरों के आसपास हम बाइंग अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं। जैसे मैंने बताया 49,500 के करीब हो सकता है हमें gold देखने मिले, तो वहाँ पर एक बार ख़रीदारी का सौदा लिया जा सकता है। 49,000 के नीचे के स्टॉप लिए जा सकते हैं और अपसाइड में लगभग 51,500 तक के स्तर आने वाले कुछ सेशंस में देखने मिलेंगे, ऐसा पॉसिबल है। वहीं स्पॉट gold में 1870 से $1865 के करीब एक इम्पॉर्टेंट सपोर्ट जोन है। वहाँ से ऐसा लगता है कि दोबारा ख़रीदारी लौटेगी और 1930 से $1940 तक अपसाइड एक मूव शॉर्ट टर्म बेसिस देखने मिलेगा, क्योंकि जो संकट है वो अभी भी टला नहीं है। अभी भी काफ़ी हद तक जो है जियोपॉलिटिकल टेंशन्स बनी हुई है और सैंक्शंस लगाए जा रहे हैं रशिया पे, तो इसका असर कहीं ना कहीं निचले स्तरों पे हमें gold और सिल्वर में देखने मिलेगा और निचले स्तरों से बाइंग एमर्ज होते हुए दिख सकती है। वहीं पर कच्चे तेल में भी हमने काफ़ी बड़ी गिरावट देखी, जहां पर दाम जो हैं वो लगभग 7,700 से 7,600 के करीब से, माफ़ कीजिएगा, डाउनसाइड में करीबन 6,900 के आसपास आकर बंद दिया है। आपको ध्यान होगा कि पिछले कुछ हफ्तों में हमने ये डिस्कस किया है कि एक बड़ी रैली अभी भी हमें आगे आने वाले दिनों में देखने मिलेगी, जहां पर कच्चा तेल जो है अंतर्राष्ट्रीय बाज़ार में $100 पार कर सकता है। और वो हमने देखा कि ब्रेंट और WTI crude दोनों ने ही $100 का जो आंकड़ा है वो पार किया। ब्रेंट crude करीबन $105 और WTI crude $101 के ऊपर के हाइज बनाकर एक फॉल देता हुआ दिखा। तो आने वाले दिनों में एक शॉर्ट कवरिंग मूव हमें जो crudeoil है उसमें डेफिनेटली देखने मिलेगा। तो जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स हैं जो शायद 2 या 3 सेशंस के लिए प्ले आउट करते हैं, उन्हें सलाह होगी कि 6600 से 6700 के करीब बाइंग पोजीशन बनाएं और अपसाइड में 7300 से 7350 तक के स्तर पे निकाल दें, क्योंकि ओवरऑल हमने देखा है कि 2 साल हो चुके हैं लगातार मार्च 2020 में जो बॉटम बना था कच्चे तेल में, उसके बाद लगातार तेज़ी आई है। हालांकि लड़ाई के आसार अभी भी हैं, लेकिन काफ़ी हद तक मार्केट ने डिस्काउंट कर दिया है और आगे भी मैं इमीडिएट तौर पे यही कहूँगा कि तेज़ी के आसार हैं, लेकिन अपसाइड जो है वो हो सकता है लिमिटेड हो। अगर ये जो लड़ाई है ये और ज़्यादा नहीं फैलती और ज़्यादा नहीं बढ़ती है और ज़्यादा देश इसमें शामिल नहीं होते, तो ये कहीं ना कहीं डाइजेस्ट हुआ है। इस वजह से जब ये प्राइजेस 7300 से 7400 के बीच जाएँ तो वहाँ पर अगर आपकी बाई पोजीशन है तो एक बार निकालना बेहतर रहेगा, और जो निचले स्तरों से भी बाइंग पोजीशन बना रहे हैं वो भी एक बार बुक करें, क्योंकि ये पॉसिबिलिटी है कि जैसे ये लड़ाई थमती है या सीज़ फायर की घोषणा आती है तो कच्चा तेल जो है बहुत ही बड़ी एक गिरावट दिखा सकता है, जहां पर दाम जो है ओवरऑल 6400 से 6300 तक भी जा सकते हैं। तो इमीडिएट तौर पर तेज़ी बनती है और बाय किया जा सकता है, लेकिन ऊपरी स्तरों पे ये फीजेबल रहेगा कि एक बार मुनाफा वसूली करके निकल जाया जाए। वहीं नेचुरल गैस में भी हमने काफ़ी उठापटक देखी, क्योंकि रशिया जो है नेचुरल गैस का बहुत बड़ा सप्लायर है और हमने देखा कि यूरोप के बाज़ारों में ख़ास करके लगभग एक ही दिन में 20 से 25% की भी तेज़ी आई थी। लेकिन जो डोमेस्टिक मार्केट में जो नेचुरल गैस ट्रेड होता है वो यूएस बेस्ड नेचुरल गैस है और यूएस फ़िलहाल बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट नहीं करता, डोमेस्टिक यूज़ के लिए लेता है नेचुरल गैस। इसी वजह से यूएस के गैस के प्राइसेस में बहुत उछाल देखने नहीं मिला था। हालांकि वहाँ पर भी हमने देखा कि over a period of 1 week यानी एक हफ्ते के दौरान लगभग 10 से 15% की तेज़ी ज़रूर देखने मिली। लेकिन जो हफ्ते का क्लोज़ था वो एक फ्लैट नोट पे दिया है। इनफैक्ट ऊपरी स्तरों से लगभग 40 रुपये की गिरावट के साथ 330 के करीब दिया है। आने वाले दिनों में ये बहुत बड़ी पॉसिबिलिटी है कि price जो है वो 375 के ऊपर नहीं जाएगी और डाउनसाइड में हमें 305 तक के स्तर भी देखने मिलेंगे। तो शॉर्ट टर्म बेसिस बिकवाली करके चलना सही रहेगा। उछाल पे जब भी उछाल 355-60 के करीब मिले तो वहाँ बिकवाली कर सकते हैं 375 के ऊपर का एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लेके, और डाउन साइड में 305 का एक टारगेट लिया जा सकता है, ऐसा मेरा मानना है। वहीं पर बेस मेटल्स में हमने निकल में काफ़ी बड़ा मूव आते हुए देखा है। 1820 जो एक इम्पॉर्टेंट स्तर था उसके ऊपर हमने देखा कि price निकलते ही 1960 के लेवल तक गई और जो क्लोज था हालांकि वो 1860 का दिया है। फिर भी ये मैं ज़रूर कहूँगा कि इतनी बड़ी गिरावट के बाद भी या मुनाफा वसूली के बाद भी निकल जो है अभी भी बाय साइड एक टॉप पिक की तरह लिया जा सकता है जब तक 1820 के ऊपर प्राइसेस सस्टेन हो रही हैं और अपसाइड में दोबारा 1930 से 1940 तक के लेवल देखने मिल सकते हैं। वहीं पर एल्यूमिनियम में हालांकि ऐसा लगता है कि एक इमीडिएट हाई बन चुका है, 280 के हाइस थे जो करीबन लाइफ टाइम हाइस के आसपास ही है और उसके बाद हमने 265 के करीब की क्लोजिंग आते हुए देखी है। अगर price 260 के नीचे फिसलती हैं तो 250 से 248 तक के स्तर भी शॉर्ट टर्म में देखने मिलेंगे। तो हालांकि निकल में एक सस्टेनेबल तेज़ी दोबारा देखने मिलेगी, लेकिन एल्यूमिनियम में फ़िलहाल तेज़ी के आसार थोड़े कम दिखाई दे रहे हैं। वहीं कॉपर में एक साइडवेज सा कारोबार देखने मिल सकता है, जहां पर जो दायरा है वो 775 से लेकर 750 तक का होगा। तो यहाँ पर भी हमें देखने मिलेगा कि निचले स्तरों से बाइंग दिखाई दे सकती है, लेकिन एट the same time जो अपसाइड होगा वो थोड़ा सा लिमिटेड रहने की उम्मीद बनी हुई है। तो ये था एक जायज़ा कि जो मेजर नॉन agri कमोडिटीज़ है वहाँ पर शॉर्ट टर्म बेसिस क्या रुख देखने मिलेगा। धन्यवाद।
चाहे कपड़े हो, ग्रोसरीज हो, दवाइयाँ हो या हो कोई भी घर का अन्य सामान, और आपको चाहिए हो इंस्टेंट डिलीवरी, अभी डाउनलोड करिए big bliss app. Big bliss app पहुंचाएगा सारा सामान 10 मिनट में। बिग ब्लिस ऐप है खुशियों की अपनी दुकान।